हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Share Bazaar Aajkal पर। आज इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि हम Zerodha में शेयर्स कैसे बाय कर सकते हैं। हमने अपने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि हम Zerodha में अपना Demat account कैसे ओपन कर सकते हैं, जिसका लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो को देखने से पहले उस वीडियो को ज़रूर देखें। आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हमने Zerodha की मोबाइल ऐप, जिसे काइट बाय Zerodha कहते हैं, उसे ओपन कर लिया है। यहाँ हम अपना user ID and password enter करके इस ऐप में लॉगिन करेंगे। आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हमने काइट एप्लीकेशन में लॉगिन कर लिया है। अभी निफ्टी इंडेक्स 14,080.10 पे ट्रेड कर रहा है। मेरी स्क्रीन पे आप सर्च एंड ऐड का ऑप्शन भी देख सकते हैं। हमें यहाँ पे क्लिक करना है और जो भी शेयर हमें बाय करना है उसको सर्च करना है और सर्च करने के बाद वॉच लिस्ट में ऐड करना है। चलिए आगे अब हम एग्जाम्पल के लिए इन्फोसिस के शेयर को सर्च करते हैं। आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि इन्फोसिस का शेयर एनएसई एंड बीएसई दोनों Stock Exchanges में ट्रेड हो रहा है। Stock Exchanges क्या होते हैं, हम इस पे भी एक वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं और उस वीडियो का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दिया है, उस वीडियो को भी आप ज़रूर देखें। चलिए अब हम इन्फोसिस का शेयर जो एनएसई के स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेड हो रहा है उसे वॉच लिस्ट में ऐड करते हैं। आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि अभी इन्फोसिस का एक शेयर 1283.95 के आसपास ट्रेड कर रहा है। वॉच लिस्ट में ऐड करने के बाद हमें इन्फोसिस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके पास एक ऐसी विंडो ओपन हो जाएगी जिसमें आपको बाय और सेल का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे हमें बाय पर क्लिक करना है। बाय पर क्लिक करने के बाद आपके पास एक ऐसी स्क्रीन ओपन हो जाएगी। इस स्क्रीन के सबसे ऊपर आप देख सकते हैं कि एनएसई एंड बीएसई दोनों Stock Exchanges के ऑप्शंस अवेलेबल हैं। अगर आप शेयर्स को एनएसई पे बाय करना चाहते हैं तो आपको एनएसई के ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। अगर आप बीएसई पे शेयर्स को बाय करना चाहते हैं तो आपको बीएसई के ऑप्शन पे सेलेक्ट करना है। अभी के लिए हम एनएसई के ऑप्शन को सेलेक्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट अब आपको क्वांटिटी एंटर करनी है। अगर आप इन्फोसिस के 10 शेयर्स खरीदना चाहते हैं तो आपको क्वांटिटी फील्ड में 10 एंटर करना है। अभी के लिए हम यहाँ पे 3 एंटर कर रहे हैं क्योंकि हम इन्फोसिस के आज 3 शेयर्स खरीदना चाहते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है प्रोडक्ट। यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शंस अवेलेबल हैं, एक है सीएनसी और दूसरा है एमआईएस।
आपको यहाँ पे सीएनसी को सिलेक्ट करना है। सीएनसी का फुल फॉर्म है कैश एंड कैरी। नेक्स्ट आपको ऑप्शन है ऑर्डर का। यहाँ पे आज हम मार्केट को सिलेक्ट कर रहे हैं। अब अपना ऑर्डर प्लेस करने के लिए आपको स्वाइप करना है राइट हैंड साइड पे। आप मेरी स्क्रीन पे लास्ट में देख सकते हैं, ये हमने स्वाइप कर दिया और हमारा ऑर्डर कंप्लीट हो गया। आप मेरी स्क्रीन पे सबसे नीचे एक पोर्टफोलियो का ऑप्शन देख सकते हैं। अब हम पोर्टफोलियो के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हमने इन्फोसिस के शेयर्स का ऑर्डर प्लेस किया था वो पोजीशंस में शो कर रहा है। आज के दिन ये ऑर्डर पोजीशंस में शो करेगा और कल से ये होल्डिंग्स में शो करने लगेगा। तो इस तरह से हम Zerodha में किसी भी शेयर्स को बाय कर सकते हैं। मैं अपना वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।